कि फ्रेंज आज में आगिया मुर्गा मंडी यहां पे बहुत अच्छी तरीके से साब सबह होता है और नियू टेक्नलोजी दरा यहां पे मुर्गा साब के जाएगा जैसे कि देख पार हो यह भाई साब मुर्गा पकरने का कोशिस कर रहा है कि कि का सबसे早का के का साब कुछ पार अगगा production तर्बद कर रहा है कि यह बाइसा पहले गरम पनी के अंदर इस मुर्गे को डाल रहे हैं डालने के बाद कुछ देर के बाद इसको निकाल के फिर मुर्गा साफ करने वाला मैसिन के अंदर इसको डाले जाएगा फ्रेंस यह नया टेक्नोलोजी मुर्गा साफ करने वाला मैसिन जैसे कि देख पार हो यह मुर्गा मैसिंग अंतर डाल दिया अब इसको आन करते ही यह चाले तरफ गूंते रहाएगा और इसका सफाय होते रहाएगा मुर्गा साफ करने वाला मैसिन बिलकुल नया टेक्नोलोजी और बहुती प्रिया सफाय होता है यह मैसिन मेडन इन इंडिया प्रेंस यह मुर्गा कितना बड़िया साफ सफाय हुआ मैसिन से निकालने के बाद देखो फ्रेंस कितना बड़िया सफाय हुआ यह मुर्गा उसके बड़िया से साफ सफाय करने के बाद इसको काटिंग कह जाएगा के बाक्यों की यह मुर्गा झाल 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 प्रेंज यह मुर्गा साफ बने के बाद नीचे से सारे कच्रा गिर रहा है जैसे कि आप दो के बाहर हो कि दो कि दो कि यहिटी से नीचे से जाइपा है कि दो कि दू है अजब सबने के बाद प्रेंगा कमें प्रेंगा यह उतल से कि अवेखश प्रेंगा नीचे से थाइग इभादण झाल झाल प्रेंस मुर्गा साफ करने के बाद इसको हलका आग में सिका जाता है झाल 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 आप ये मुर्गा को पीस किया जा रहा है प्रेंस मुर्गा साफ करने के बाद प्रेंस मुर्गा साफ करने के बाद प्रेंस मुर्गा साफ करने के बाद ये मुर्गा साफ करने के बाद प्रेंस मुर्गा से लाद कि दे बाला कि जे ल puff Ge 250 टी अन्हय कर सूँर आइन 5 जो फटरया Clay कर दो कही लगरं पर और्फटे अने परे कर लगर इद्वडम्र्या ॉ ऊड़न नडर नॉ आप दो कियाराम अनुस से बहें को सिक जड़ाओं अपर भी मार्शाल, खीचित अनुसे कई नुस्टान। बासे ज़ती है अनुसे आपकाति है खीजिए घंगठे आपकाति है अजित निए है अजब आपकाति है कजिए गौर्दें नियुंस आझा जिए जा पॉलेए जो ढ़को शैना जाग है आइ एल्ग तो हमादर कारागारी जिटागारी जिटागारी है कि असलिक्ति तुसे लिए जो जो तो आइ आसे बालकेर का दोगंद आहरा हूं मच आए सो आए जआ कई नहीं कि दो आवय झाड़ोनी नहीं पारहोए उठे फ्रेंज ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से यार कमेंट्स जरूर करना और सब्सक्राब करना ना भूले